तेरा नौकर थोड़ी ना हूँ, जाने किस पर भड़के rajatdalal. rajatdalal Bigboss18 के घर के एंग्री यंग मैन बन गए हैं। दिग्विजय सिंह राठी की एंट्री के बाद अब रजत दलाल को एक दोस्त मिल गया है। ये दोनों मिलकर अक्सर viviandsena और अविनाश मिश्रा से पंगा लेते हुए नजर आ रहे हैं। हाल ही में फिर एक बार viviandsena रजत के निशाने पर आए। Bigboss18 के घर से अब अरफीन खान बाहर हो गए हैं। अरफीन के बाहर जाने से उनके दोस्त रजत दलाल को काफी दुख हुआ था। घर से एविक्ट होने वाले अपने दोस्त को गले से लगाते हुए रजत ने उनसे वादा किया था कि वो viviandsena से इसका बदला जरूर लेंगे। अपने वादे के मुताबिक रजत दलाल विवियन की बात मानने से इनकार कर रहे हैं। हाल ही में जब टाइम गौर विवियन ने रजत को एक टास्क दिया, तब Bigboss18 के इस पॉपुलर कंटेस्टेंट ने विवियन से गुस्से से पूछा कि तेरा नौकर थोड़ी ना हूं मैं, तुम्हारी बात क्यों मानूंगा। दरअसल Bigboss18 के नए हफ्ते की शुरुआत राशन के बंटवारे से हुई थी। इस बंटवारे के चलते Bigboss ने घर वालों को 50 फूड आइटम दिए थे, लेकिन साथ ही Bigboss की तरफ से उन्हें ये लालच भी दिया गया था कि वो घर वालों को 50 की जगह 100 फूड आइटम दे सकते हैं, लेकिन साथ में उन्हें एक शर्त भी माननी पड़ेगी। Bigboss की शर्त ये थी कि इन फूड आइटम के बदले घर वालों को कोई नियम का उल्लंघन नहीं करना है, लेकिन कोई भी कंटेस्टेंट इस बात के लिए राजी नहीं हुआ। Bigboss ने रखी हुई शर्त मानने के लिए कोई तैयार नहीं है। ये देखते हुए मेकर्स ने ये लालच और बढ़ाया। Bigboss की तरफ से कहा गया कि वो 100 के बदले सभी को 150 खाने की चीजें देंगे, लेकिन उन्हें Bigboss की शर्त माननी पड़ेगी। Bigboss के लालच देने के बावजूद कंटेस्टेंट नहीं माने और उन्होंने फैसला लिया कि वो सिर्फ 50 फूड आइटम ही लेंगे और फिर भी कोशिश करेंगे कि वो Bigboss के घर में किसी भी नियम का उल्लंघन न करें। आमतौर पर Bigboss18 के घर में सिर्फ दो नियमों का उल्लंघन होता है, एक हिंदी की जगह अंग्रेजी में बात करना और दूसरा काम है बिना अनुमति सो जाना। Bigboss के सभी कंटेस्टेंट ने ये तो तय कर लिया कि वो कोई नियम का उल्लंघन नहीं करेंगे, लेकिन अगले ही पल रजत दलाल Bigboss के घर में सोते हुए नजर आए। रजत दलाल और नियमों का उल्लंघन न करें, इसलिए विवियन ने उन्हें कहा कि वो घर में जाकर चेक करें कि कोई सोया तो नहीं है। लेकिन विवियन की बात करने का टोन रजत दलाल को पसंद नहीं आया और उन्होंने गुस्से से कह दिया कि मैं तुम्हारे ऑर्डर क्यों मानूं, मैं तेरा नौकर थोड़ी ना हूँ, मैं तुम्हारी बात नहीं मानूंगा। रजत दलाल की बात सुनकर viviandsena ने अविनाश मिश्रा से कहा, मैं सीधे बोल रहा हूँ तो उसे नाटक लग रहा है, अब मैं ऑर्डर दूंगा और ये ऑर्डर फॉलो करेगा।